इसके अंदर दो मोड ऑफर किए हुए हैं, एक मिलेगा आपको इस tractor में स्टैंडर्ड मोड मिल जाएगा, दूसरा इको मोड कंपनी ने इस tractor के अंदर ऑफर किया हुआ है।
के फ्रंट एक्सल
की बैलेंसिंग को बनाए रखने के लिए ऊंची नीची जगहों पे कंपनी ने यहाँ पर जो है एडिशनल ये चीज ऐड कर देख सकते हैं।
यहाँ पर आप दी है।
ईजीआर के साथ साथ कंपनी ने इस tractor में जो है ब्रीजर सिस्टम भी जो है ऑफर कर दिया है। नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं हमारे यूट्यूब चैनल REAL AGRICULTURE के माध्यम से समय समय पे नए नए ट्रैक्टरों की फुल रिव्यू वीडियो आपको देखने के लिए मिलती रहती है। आज हम आपके लिए लेके आए हुए हैं इंडिया का सबसे ज़्यादा पावरफुल तिरसठ हॉर्स पावर के साथ में आने वाले फुल लोडेड हर तरह के फीचर से लेस tractor का फुल रिव्यू वीडियो। तो चलिए इस tractor का फुल रिव्यू स्टार्ट करेंगे। उससे पहले वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बेल आइकन को जरूर दबाएं। सबसे पहले बात करेंगे इस tractor में फ्रंट लुक की। तो जैसा कि आप जानते हैं तिरसठ हॉर्स पावर मतलब एक प्रीमियम सेगमेंट। यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको देखने में ऐसा लग रहा होगा कि यहाँ पर जो है आपको इसके अंदर कांच लगे हुए हैं, कांच लगा हुआ है, बट ऐसा नहीं है। ये देखिए कंपनी ने जो इस tractor की हेलोजन लाइट दी हुई है, अब आपको इस tractor में हेलोजन नहीं बल्कि टोटली कंपनी ने जो है आपको इस tractor में एलईडी लाइट्स ऑफर की हुई हैं, जिसके अंदर जो क्रोम फिनिश है, स्टील क्रोम फिनिश मिलेगी, बहुत शानदार लगती है। साथ ही साथ इस tractor के यदि हम बात करें अंदर इंजन के अंदर, सबसे पहले आपको लुक दिखा देते हैं। तो यहाँ पर जो है आपको इस tractor में चौवन जीरो पाँच की बैजिंग मिलेगी, जॉनडियर की बैजिंग मिलेगी। ये tractor आता है पावर टेक के साथ में, मतलब टेक प्लस जो है आपको इस tractor में टेक्नोलॉजी मिलती है, तो टेक की बैजिंग मिल जाती है। गियर प्रो की बैजिंग मिल जाएगी, four W D gear pro, lift pro, lift pro के बारे में आगे चर्चा करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं फेंडर के ऊपर ये जो लिफ्ट लगी हुई है, इसको जो है कंपनी लिफ्ट प्रो बोलती है, इसके बारे भी में आगे चर्चा करेंगे। चलिए बात करेंगे इस tractor में और लेफ्ट तरफ के स्टिकर और बैजिंग के अंदर, तो आइए ले चलते हैं। तो यहाँ पर भी जो है आपको इस tractor में सेम स्टिकर सेम बैजिंग देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पर कंपनी ने जो है इस tractor में सिंक्रो शटल की जो है बैजिंग आपको ऑफर की हुई है। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं अब हम इस tractor के स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो शुरू करेंगे इस tractor के इंजन से ही। तो यहाँ पर जो है जॉनडियर हमेशा से स्विच लॉक देता है बोनट के ऊपर, जिससे आपके tractor के एयर फिल्टर, रेडिएटर, बैटरी, हर एक फीचर्स की सेफ्टी हो जाती है। सबसे पहले तो आप ये देखिए कंपनी ने जो है आपको इस tractor में ड्राई टाइप डुअल एलिमेंट वाला air filter with choke sensor के साथ में ऑफर किया हुआ है। कूलेंट सिस्टम के अंदर यदि हम बात करें तो यहाँ पर तीन तरह के कूलेंट सिस्टम लगे हुए हैं, जिसके अंदर आपको इंटर कूलेंट, ऑयल कूलेंट और रेडिएटर, यानी कि इस tractor का बेस्ट कूलेंट सिस्टम बनाने के लिए कंपनी ने काफ़ी बड़ा रेडिएटर ऑफर किया हुआ है। साथ ही साथ बैटरी के अंदर बात करें तो इंडिया के सबसे ज़्यादा ट्रस्टेड ब्रांड एक्साइड कंपनी के साथ में आने वाली 12 वोल्ट 100 एच की जो है आपको इस tractor में बैटरी देखने के लिए मिल जाती है। और दोस्तों यहाँ पर यदि हम बात करें इस tractor के और भी इंजन स्पेसिफिक स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पर आप देखिए कंपनी ने इस tractor में ईजीआर सिस्टम भी लगा के दिया हुआ है, जिससे इस tractor के इंजन से निकलने वाली विषैली हवा इस tractor के एयर फिल्टर में जाती है और वही हवा जो है फिल्टर के माध्यम से फिल्टर होके ईजीआर के माध्यम से इस tractor के इंजन में जाती है, जिससे यह tractor वही सेम टाइम में प्रोड्यूस करता है हाई टॉर्क और बेस्ट पावर परफॉर्मेंस। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने इस tractor को टर्बोचार्ज इंजन के साथ में लॉन्च किया है। तो यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस tractor में टर्बो की पोजीशन दी हुई है। दोस्तों इस tractor के अंदर जो है आपको उन तीन हज़ार उनतीस एच तीन हज़ार उनतीस एच का टर्बो चार्ज इंजन देखने के लिए मिलता है। तिरसठ हॉर्स पावर का थ्री सिलेंडर ओवरफ्लो रिजर्वायर के साथ में आने वाला कूलेंट कूल्ड जो है कंपनी ने इस tractor में इंजन ऑफर किया हुआ है। इंजन के अंदर एक और शानदार फीचर्स देंगे जो कि कंपनी ने रिसेंटली 2023 के अंदर डाल के दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ईजीआर के साथ साथ कंपनी ने इस tractor में जो है ब्रीजर सिस्टम भी जो है ऑफर कर दिया है, जिससे अब इस tractor का इंजन बेस्ट कूलेंट सिस्टम के साथ में हाई परफॉर्मेंस और बेस्ट टॉर्क जो है आपको निकाल के देगा। साथ ही यहाँ हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग के अंदर डुअल पंप मिलेंगे, जिससे आपको पावर स्टीयरिंग हाइड्रोलिक के अंदर बेस्ट परफॉर्मेंस मिलेगी। और डिस्ट्रीब्यूटर बॉल भी जो है आपको tractor में एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि पूरे चार डिस्ट्रीब्यूटर बॉल भी मिलेंगे। चलिए बात करते हैं अब हम इस tractor में और भी ज़्यादा खास फीचर्स की। इंजन के अंदर बहुत सारी ऐसे फीचर्स हैं जिसके बारे में बारीकी से बात करें तो ये वीडियो एक घंटे की बन जाएगी, है ना। बोनट जो है सिंगल पीस बोनट मिलेगा। अब हम बात करते हैं इस tractor के फ्रंट एक्सल के बारे में। तो यहाँ पर जो है आपको इस tractor में हब हब रिडक्शन वाला कंपनी ने फ्रंट एक्सल ऑफर किया हुआ है। इस तरह की फोर व्हील ड्राइव जो शाफ्ट होती है क्रॉस वाली, किसान भाइयों इस फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट के साथ में आप चाहे हैवी से हैवी काम करना चाहते हैं, ट्रांसपोर्टेशन वर्क करना चाहते हैं या खेती किसानी के हर तरह के काम जो है आप इस फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट के साथ कर सकते हैं। एक और नया चेंजेस जो कंपनी ने इस tractor के साथ किया है, यहाँ पर आप देखिए इस tractor के फ्रंट एक्सल की बैलेंसिंग को बनाए रखने के लिए ऊंची नीची जगहों पे कंपनी ने यहाँ पर जो है एडिशनल ये चीज ऐड कर दी है, जिससे अब ऊंची नीची जगहों पे ऊबड़ खाबड़ रास्तों में इस tractor की फोर व्हील ड्राइव की जो शाफ्ट है एकदम प्रॉपर बैलेंस्ड होके चलती है। साथ ही साथ दोस्तों आइए अब हम ले चलते हैं टायर साइज के अंदर बात करें तो यहाँ पर एमआरएफ कंपनी का टायर मिलेगा। अगला टायर जो है ग्यारह बीस बाय चौबीस का मिल जाएगा। पिछला टायर कंपनी ने इस tractor में एमआरएफ का ही ऑफर किया है और पिछला टायर जो है कंपनी ने आपको इस tractor में सोलह नौ अट्ठाईस का टायर जो है कंपनी ने इस tractor में डाल के दिया हुआ है। साथ ही साथ दोस्तों सोलह नौ अट्ठाईस नहीं सोलह नौ तीस का टायर जो है कंपनी ने इस tractor में ऑफर किया हुआ है, बाय मिस्टेक हो गई। यहाँ पर जो है आपको इस tractor के प्लेटफॉर्म के अंदर देखिए लेदर कोडिंग भी कंपनी ने डाल दी है। फुट स्टेप पर एकदम प्लेटफॉर्म से कनेक्ट होके मिलेगा। यहाँ पर जो है आपको इस tractor में heavy duty company fitted हीट गार्ड जो है कंपनी ने इस tractor में ऑफर किए हुए हैं। साथ ही ड्राइवर ग्रैब हैंडल यहाँ पर मिल जाएगा, पैसेंजर ग्रैब हैंडल चार जगह से सपोर्टिंग बार के साथ में आता है। आइए ले चलते हैं ऊपर की तरफ। उससे पहले एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पर जो आपको इस tractor में पैडल मिलेंगे, कंपनी ने सस्पेंडेड टाइप पैडल दिए हुए हैं। साथ ही ये tractor आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो इसकी लॉन्चिंग और मैन्युफैक्चरिंग है 1 जनवरी 2023 के अंदर कंपनी ने इसको लॉन्च किया है। यहाँ पर पीटीयू के अंदर जो है आपको इस tractor में इकतालीस किलोवाट की इंजन स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन देखने के लिए मिलेगी। अब चलते हैं दोस्तों इस tractor में ऊपर की तरफ। कंपनी ने इस tractor के अंदर और भी ज़्यादा ऊपर की तरफ भी खास फीचर्स दिए हुए हैं, जिसके बारे में हम आगे बात करने वाले हैं। तो आ जाइए, वीडियो को लाइक कर देते हैं और चैनल को सब्सक्राइब। यहाँ पर सबसे शानदार फीचर्स दोस्तों ये मिलता है आपको, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखिए, कंपनी ने इसके अंदर दो मोड ऑफर किए हुए हैं। एक मिलेगा आपको इस tractor में स्टैंडर्ड मोड मिल जाएगा, दूसरा इको मोड कंपनी ने इस tractor के अंदर ऑफर किया हुआ है। यदि आपको कम लोड वाले काम करना है, ट्रॉली वर्क करना है, जुताई बोनी करना है, तो इको मोड के अंदर जो है आप इस tractor को चला सकते हैं, जिसके अंदर आपको कम फ्यूल कंजप्शन के अंदर हाई परफॉर्मेंस और बेस्ट टॉर्क मिलेगा। यदि आपको हैवी वर्क करना है तब आप इस tractor को स्टैंडर्ड मोड में डाल के चला सकते हैं, जिसके अंदर जो है आपको हाई टॉर्क के साथ में हाई पावर परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलेगी। साथ ही दोस्तों इस tractor का आप इंजन साउंड सुनिए और इस tractor के वाइब्रेशन को बताइए। ये देखिए, लग रहा है क्या tractor चालू है, एकदम साइलेंट साउंड है। यहाँ पर फुल आरपीएम देखिए आप, इक्कीस सौ रेटेड आरपीएम तक इस tractor का इंजन वर्क करता है। साउंड बिल्कुल कंपनी ने इस tractor में साइलेंट ऑफर किया हुआ है। इंस्ट्रूमेंट और एक और खासियत, यहाँ पर जो इस tractor का इंजन है चाबी से ही ऑफ हो जाता है और चाबी से ही ऑन। सेफ्टी के हिसाब से ये फीचर्स भी कंपनी ने इस tractor में बहुत तगड़ा दिया है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर यहाँ पर आप देख सकते हैं, fully digitally instrument cluster company ने इस tractor के अंदर ऑफर किया हुआ है, जिसके अंदर आपको बहुत तरह की सेंसिंग डिवाइस की इंफॉर्मेशन मिलेगी। यहाँ पर जो है आपको इस tractor में 12 वोल्ट की मोबाइल चार्जिंग कनेक्टिविटी, साथ ही इस tractor की लाइट्स, इंडिकेटर, हॉर्न को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर कंपनी ने साइड गार्ड भी उपलब्ध करा के दिया हुआ है। इस tractor की लिफ्ट को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर जो है आपको इलेक्ट्रॉनिक लिफ्ट प्रो मिल जाता है, जिससे आप इस tractor की लिफ्ट को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर बात करें दोस्तों, इस tractor में डीसी पीसी लीवर मिलेंगे। साथ ही इस tractor में चार डिस्ट्रीब्यूटर बॉल्ब आते हैं, तो दो डिस्ट्रीब्यूटर बॉल्ब का सेपरेट लीवर और अगले दो डिस्ट्रीब्यूटर बॉल्ब का सेपरेट लीवर मिलेगा। यहाँ पर जो है आपको इस tractor का मेन गियर मिलता है, जिसमें आपको तीन मेन गियर और एक पार्किंग गियर मिल जाता है, इसी में रिवर्स का गियर मिल जाता है। साथ ही साथ पैडल के अंदर यदि हम बात करें तो सस्पेंडेड टाइप पैडल के साथ में कंपनी ने जो है इस tractor में oil immerse multiplated disc brake offer किए हुए हैं। एक और खास फीचर्स कंपनी ने इस tractor के अंदर दिया हुआ है, इस tractor की जो स्टीयरिंग है आप देख सकते हैं, कंपनी ने इस tractor की स्टीयरिंग मल्टी एडजस्टेबल दी हुई है, जिसे इंसान अपने हिसाब से जो है इस tractor की स्टीयरिंग को यहाँ पर जो है एक पुश के माध्यम से इस tractor की स्टीयरिंग को नीचे और साथ में ऊपर कर सकता है। साथ ही साथ ड्राइवर के लेफ्ट तरफ की यदि हम बात करें दोस्तों, तो यहाँ पर जो है ड्राइवर के लेफ्ट तरफ नंबर ऑफ गियर चार मिलेंगे, जिसके अंदर आपको लो हाई की तरह परफॉर्म करने वाले ए बी सी डी मिल जाते हैं।
पीडीयू के अंदर जो है सेपरेट क्लच मिलेगा, इंडिपेंडेंट लीवर। पीडीयू के अंदर जो लीवर है सेपरेट मिलेगा, जिसमें आपको 540 नॉर्मल ई और 540 जी नॉर्मल और ई जैसे ऑप्शंस मिल जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पर फोर व्हील ड्राइव का लीवर मिल जाएगा, क्योंकि ये ट्रैक्टर फोर व्हील ड्राइव है। दो लीटर तक का वाटर स्टोरेज मिलेगा। और यहाँ पर जो है यदि हम बात करें क्लच के अंदर, तो यहाँ पर जो है ट्रांसमिशन का सेपरेट क्लच कंपनी ने इस ट्रैक्टर में ऑफर किया हुआ है। दोस्तों इस ट्रैक्टर में इस तरह के बहुत खास फीचर्स हैं। चलिए अब हम ले चलते हैं इस तरह ट्रैक्टर में पीछे की तरफ और बात करेंगे और भी ज़्यादा खास फीचर्स की। पीछे की तरफ आप देखिए, सबसे बड़ा चेंजेस और सबसे बड़ी खूबी ये मिल रही है इस ट्रैक्टर में कि कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में एक नहीं, दो नहीं, बल्कि चार डिस्ट्रीब्यूटर बॉल्ब जो है इसके अंदर डाल के दिए हुए हैं, जिसके कारण किसान अपनी आवश्यकता के अनुसार जो है इन डिस्ट्रीब्यूटर बॉल्ब का यूज ले सकता है। साथ ही साथ इस ट्रैक्टर में यदि हम बात करें रियर एक्सल को लेके, तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में इंडिया का सबसे ज़्यादा मजबूत, महंगा, heavy duty company fitted planetary hub reduction के साथ में आने वाला रियर एक्सल मिल जाता है। और एक और ख़ास बदलाव यहाँ पर कंपनी ने किया है, यहाँ पर जो आपको स्टेपर मिलते हैं, आप देख सकते हैं कंपनी ने जो है चेन नहीं बल्कि स्टेपर दे दिए हैं, जिनको एडजस्ट करना भी बहुत आसान है। साथ ही साथ इनकी जो लाइफ है बहुत लॉन्ग मिलने वाली है। लिफ्ट के अंदर बात करें दोस्तों, तो इस ट्रैक्टर में जो है आपको 2000 केजी से 2200 केजी तक की बेहतर क्षमता वाली लिफ्ट कैपेसिटी मिलती है, जिसको आप अपनी आवश्यकता के अनुसार पाँच कुंटल तक बढ़ा सकते हैं। सॉरी। साथ ही साथ दोस्तों इस ट्रैक्टर में यदि हम बात करें पीडीयू को लेके, तो ये ट्रैक्टर आता है तिरसठ हॉर्स पावर के साथ में। इस ट्रैक्टर में मिलता है 57 यानी कि संतावन हॉर्स पावर का multi gear speed with reverse PTO. और यहाँ पर जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है आपको इस ट्रैक्टर में पैंसठ लीटर की मिलने वाली है। साथ ही यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर की लिफ्ट को कंट्रोल करने के लिए एडिशनल बटन जो है इसके अंदर ऑफर किया हुआ है, जिससे आप इस ट्रैक्टर की लिफ्ट को आगे और पीछे दोनों जगह से कंट्रोल कर पाएंगे। यहाँ पर जो है number plate with indicator company fitted attach मिल जाता है। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में बैक वाली चौकोर हेलोजन लाइट कंपनी ने इस ट्रैक्टर में ऑफर की हुई है। तो दोस्तों ये था इंडिया में रिसेंटली लॉन्च चौवन जीरो पाँच जॉन डियर का, जो कि तिरसठ हॉर्स पावर CRDI और टर्बोचार्ज इंजन के साथ में आता है। जानकारी और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना, साथ में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। जय जवान जय किसान।